हेलो दोस्तों, वेलकम टू माई यटूब चेनल, आज का अमरा टॉपिक है मध्य प्रदेश सामानने ग्यान में भवले किस्तिती के बहुत ही महत्तोपूर्ण प्रशनोत्री आज जो आपके लिए प्रशनोत्री में लेकर आई हूँ, यह है प्रशनोत्री परिक्षा की द्रश्टी से बहुत ही महत्तोपूर्ण है इसमें जो आपको प्रशनोत्री बताए गई है, वह सभी पेपर्स में से लिए गए हैं जैसे MP, PST, MP, ESB, Bank हो, CETED हो, SSE एक्जाम हो, इन सभी ने अभी तक जो परिक्षा हैं आयुजित की हुई है और उन सभी की जो पेपर्स हैं, उसमें से प्रशनोत्री आपको बताए गई है, व्याक्यात्मा खल सहेतिया प्रशनोत्री है इसमें हमारा फर्स्ट कोशन है, नर्मदा घाटी उधारण है, इसका आंसर है व्रंश घाटी का, इसके बारे में अब हम विस्तार से जानेंगे नर्मदा घाटी भ्रंस घाटी का उधारन है क्योंकि बिंद्याचल पर्वस रंखलाओं तथा सत्पुड़ा पर्वस रंखलाओं के मद्य ब्रशन से इन दोनों पर्वस रंखलाओं के बीच भ्रंश उत्पन हो गया है मद्य ब्रदेश की पूर्व तथा पश्य में नर्मदा तथा सोन नदी की घाटियों के बीच भू भाग नर्मदा सोन नदी घाटी के रूप में जाना जाता है नर्मदा सोन की घाटी मद्ध बर्देश की मद्ध अधिक तम नीचा भाग है जिसकी समुद्र तर से उचाई लगभग 300 मीटर है नर्मदा नदी का उदगम सत्पुड़ा परवस रंखिला की मेकाल परवत माला के अमरकंटक अनुपूर नामकिस्थान से होता है नेक्ट गोशन है शिवालिक पहाडियां नेमने मैंसे किसका हिस्ता है इसका आंसर है हिमाले और इसके बारे मब हम विस्तार से मतलब इसकी व्याख्या जानेंगे शिवालिक पहाडियां हिमाले पर्वतमाला का हिस्ता है यह हिमाले की सबसे वाह श्रेडी है जबकि अरावली एक वलिद परवत है सत्पुडा विंधियाचल परवतमाला स्रंखला का हिस्ता है next question है निमने लिखित मैंसे मद्धि परदेश के किस जिले की सीमा उत्तर प्रदेश को इसपर्ष नहीं करती है इसका आंसर है शियोपुर और इसके बारे बें हम विस्तार से जानेंगे मतलब इसकी व्याख्या जानेंगे मद्रदेश के शियोपुर जिले की सीमा उत्तर प्रदेश को इसपर्ष नहीं करती बलकी है शिवपुर जिला राजिस्थान राज जी को इसपरस करता है जबकि भिंड सत्ना शिवपूरी जनपद उत्तर परडेस की सीमा को छूते है Next Question है मधेपरडेस की जलवायू है इसका आंसर है मांसूनी मधेपरडेस की जलवायू मांसूनी है इसके बारे में और विस्तार से जानेंगे, मतल़ा इसकी व्याख्या जानेंगे हाँ मदेपडेज की जलवाईों मानसून पर निर्वल करती है ग्रीश में रितू, गर्म, वस्शुस्क होती है और गर्म हवाय चलती है मालवा पठार की सबसे उची चोटी का नाम क्या है? इसका आंसर है सिगार अब इसके बारे में आप विस्तार से जानेंगे मालवा का पठार बिंध्य पहाडियों के आधार पर त्रिभुजाकार है यह है एक लावा पठार है इसके पूर्व में बुंधेलकंड और पश्य में आरावली पहाडिया है इसकी डाल उत्तर पूर्व की ओर है मालवा पठार की सबसे उची चोटी सिगार है जो 881 मीटर उची है